ABP News पर इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि Narendra Modi को लगा है बड़ा झटका। Lokayukt नियुक्त करने के विवाद में गुजरात के मुख्यमंत्री Narendra Modi को बड़ा झटका लगा है। Lokayukt नियुक्त की लड़ाई में मोदी हार गए हैं और इस केस में गुजरात की राज्यपाल Kamla Beniwal के फैसले की जीत हुई है। Supreme Court ने पूर्व जज RA Mehta को गुजरात के Lokayukt पद पर नियुक्त किए जाने को सही ठहराया है। आपको बता दें, 25 अगस्त 2011 को राज्यपाल Kamla Beniwal ने पूर्व जज RA Mehta को गुजरात का Lokayukt नियुक्त किया था। गुजरात में 2003 से ही Lokayukt का पद खाली था। हाईकोर्ट ने गुजरात सरकार को फटकार भी लगाई थी, लेकिन मोदी सरकार ने Lokayukt नहीं नियुक्त किया। इसके बाद राज्यपाल Kamla Beniwal ने पूर्व जज RA Mehta को Lokayukt नियुक्त कर दिया। बाद में मोदी सरकार ने गुजरात हाईकोर्ट में भी फैसले को चुनौती दी थी, लेकिन वहां से भी झटका लगा था और अब Supreme Court ने भी मोदी सरकार को झटका दे दिया है। तो बड़ा झटका मोदी सरकार को, क्योंकि Supreme Court ने भी Lokayukt की नियुक्ति को सही ठहराया। राज्यपाल Kamla Beniwal ने पूर्व जज RA Mehta को Lokayukt नियुक्त किया था। पिछले 10 साल से गुजरात में Lokayukt नहीं है, 2003 से ही कोई Lokayukt नहीं है, लेकिन अब Supreme Court ने Lokayukt की नियुक्ति को सही बताया है। Supreme Court ने क्या कहा, उस पर एक नजर डालते हैं। राज्यपाल सरकार की सलाह पर काम करने को बाध्य है, लेकिन नियुक्ति सही है क्योंकि ये गुजरात हाईकोर्ट की सलाह से की गई थी। तो Supreme Court ने कहा है कि ये बात सही है कि राज्यपाल को सलाह लेनी चाहिए, गुजरात सरकार की सलाह ली भी गई, लेकिन उसके बाद जो नियुक्ति की गई है वो ठीक है, ये Supreme Court की तरफ से फैसले में कहा गया है। और इसके साथ ही अब Narendra Modi को लगा है बड़ा झटका। आपको बता दें, विरोधी लगातार Narendra Modi को निशाने पर लेते रहे हैं, ये कहते हुए कि बीजेपी भ्रष्टाचार के खिलाफ बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन Lokayukt की नियुक्ति पिछले दस साल से गुजरात में नहीं हुई। और अब एक बड़ा झटका Narendra Modi को, क्योंकि गुजरात की राज्यपाल Kamla Beniwal ने पूर्व जज RA Mehta को Lokayukt बनाया था तेईस पच्चीस अगस्त 2011 को, और उस फैसले को सही ठहराया है Supreme Court ने। 25 अगस्त 2011 को राज्यपाल Kamla Beniwal ने Lokayukt की नियुक्ति की थी। पूर्व जज RA Mehta को गुजरात का Lokayukt नियुक्त किया गया था। आपको बता दें, 2003 से ही गुजरात में Lokayukt का पद खाली था। Lokayukt नहीं होने को लेकर हाईकोर्ट ने मोदी सरकार को फटकार भी लगाई थी। बावजूद इसके Lokayukt की नियुक्ति सरकार द्वारा नहीं की गई।